हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आज बहुत ही एक ऐसा सब्जेक्ट आप देख रहे होंगे जैसे corporate account. Corporate account की बात करूँ स्टूडेंट तो ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि मैं मुश्किल ऐसा नहीं कहूँगा कि नहीं है, काफ़ी मुश्किल सब्जेक्ट है और जिन्होंने नहीं पढ़ा तो उनके लिए बड़ी दिक्कत है। बहुत सारे चैप्टर्स हैं, दिन बहुत कम बचे हैं। तो सर ये जो corporate account में अभी बात करने वाला हूँ ताकि बच्चों का समय खराब ना हो, मैं पहले ही बता दूँ, ये मैं बात कर रहा हूँ सर सेमेस्टर आपके, मैं बात कर रहा हूँ सेमेस्टर फोर और सेमेस्टर टू, चाहे बच्चा bcom प्रोग्राम का हो चाहे बच्चा bcom ऑनर्स का हो, ठीक है। थोड़े बहुत चेंजेस है, मैं सभी को लेके चलूंगा। सर एग्जाम की डेट शीट आ चुकी है, बीस बाईस मई से एग्जाम स्टार्ट है और आज बारह तारीख हो गई है, तो हम मार्च में मान के चलें सर, तो हमारे में पास मार्च के मंथ में कितने दिन है सर? ओनली एंड ओनली उन्नीस दिन है वैसे तो, उन्नीस उन्नीस दिन मार्च में, अप्रैल में तीस दिन और इक्कीस दिन वहाँ, बीस दिन वहाँ मान लो आप, ठीक है। तो बीस दिन भी क्यों कम ही होंगे वो तो, क्योंकि डेट शीट हो सकता है मे बी रिवाइज हो, तो मान के चलो आपको पचास, दस दिन और मान लो, तो साठ दिन बचे हैं आपके पास, लगभग लगभग साठ दिन। और ऐसा तो नहीं है कि एग्जाम वाले दिन तक आप उसी चीज के, आपको तीन चार चीजें अच्छे मार्क्स लाने के लिए आपको कुछ चीजें करनी पड़ेंगी। क्या क्या करना पड़ेगा? नंबर वन, आपको टाइम से सबसे पहले अपने कोर्स को कंप्लीट करना पड़ेगा अगर अच्छे मार्क्स लाना है तो। नंबर दो, फिर आपको रिवीजन करना पड़ेगा। नंबर तीन, और प्लस आपको टेन ईयर करना पड़ेगा। और corporate account का भाई साहब ऐसा पेपर आता है ना, आप सीरियसली मैं बताऊं तो सेमेस्टर वन में तो देख ही लिया, एफए का पेपर जो आया था bcom ऑनर्स वाले बच्चे हिल गए थे देख के, भाई क्या पेपर आ गया ये, हमने बुक के भी क्वेश्चंस करे लेकिन कुछ मजा सा नहीं आया। कॉर्पोरेट का पेपर दो चांसेस है आने के, या तो एकदम आसान आ जाएगा आपका, या फिर सारे क्वेश्चंस थ्योरी के फॉर्म में, या फिर बहुत डीपली पूछा जाता है आपका नॉर्मली, ठीक है ना। तो फर्स्ट ईयर ना बच्चों का थोड़ा सा टफ किया हुआ है, सेकेंड ईयर आपका थोड़ा सा हाँ आसान होगा, फिर थर्ड ईयर आपका टफ हो जाएगा। तो आपका इसके अंदर कुछ बच्चे एनईपी वाले हैं, मैं दोनों बच्चों की बात कर रहा हूँ, ये एनईपी वाले बच्चे भी हैं और एक सीबीसीएस जो ओल्ड कोर्स वाले बच्चे हैं। ओल्ड कोर्स वालों को मुझे बताने की कोई जरूरत ही नहीं है कि ये टफ है या फिर इजी है, ये सब्जेक्ट पढ़ना पड़ेगा, ये सारी चीजें करना पड़ेगा आपको। सर बहुत सारे बच्चे अभी जो नहीं पढ़ रहे होंगे, जो सोच रहे होंगे, तो मैं बुक का नाम बता दूं सर, इसके दो बड़े ही फेमस बुक है सर, जे आर मोंगा J R Monga and another is आपका एक बी के गोयल, भूषण कुमार गोयल, दो बुक हैं फेमस। प्लस आपको इसका पास्ट ईयर के पेपर तो करना ही करना पड़ेगा। टेन ईयर, टेन ईयर आपका शिवदास का आ जाएगा, ठीक है ना। पास्ट ईयर का सर पेपर करना ही करना पड़ेगा, ये है। एक बार हम नजर मार लेते हैं पढ़ने का क्या स्ट्रेटेजी होना चाहिए, कितने चैप्टर है। मैं भाई साहब अभी आपको चैप्टर दिखाऊंगा ना तो आपकी जिस बच्चों ने अभी तक नहीं पढ़ा उनकी हालत खराब हो सकती है। तो थोड़ा सा जो बच्चों ने अभी नहीं पढ़ा तो थोड़ा ध्यान से, डरने की जरूरत नहीं है, ध्यान से देखिए, समझिए और प्लानिंग करिए। जो बच्चे स्टार्टिंग से पढ़ रहे हैं उनको तो कोई दिक्कत नहीं होगी। तो हमारा जो चैप्टर है ये रहे हमारे पास चैप्टर। चैप्टर बात करें तो बस बीस चैप्टर और इक्कीस, बाईस, तेईस और ये दो चौबीस पच्चीस चैप्टर टोटल मिला के छोटे छोटे हैं, वो तो कवर हो जाता है प्रैक्टिकल में। तेईस चौबीस चैप्टर हैं। सर क्या बात कर रहे हो, तेईस चौबीस चैप्टर है? जी हाँ, और दिन बचे हैं साठ, एक चैप्टर को दो दिन में खत्म करना। अब मैं समय भी बता देता हूँ, जेन्युइन समय कितना लगना चाहिए अगर अभी इसे पढ़ोगे तो। सर पहला यूनिट है जो सिर्फ मात्र पंद्रह नंबर, इस पंद्रह नंबर को लेने के लिए आपको इश्यू ऑफ शेयर्स ट्वेल्थ वाला पार्ट स्ट्रांग है तो आप टिक जाओगे। Buyback of shares, bonus share, right issue, underwriter, ESOP, redemption of preference share, issue of debenture और रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर, ये सभी अलग अलग चैप्टर हैं। इसमें से जो आपने ट्वेल्थ में पढ़ा था उस पर मैं मार्क कर देता हूं ताकि आपको लगे हाँ हाँ ये तो कुछ बच गए, ये ट्वेल्थ में पढ़ा हुआ है, थोड़ा सा एडवांस लेवल आ जाएगा, और सर ये ट्वेल्थ में पढ़ा हुआ है और थोड़ा सा एडवांस लेवल आ जाएगा, बाकी सब नया। बहुत बच्चों का रहता है बस पहला चैप्टर देख लेते हैं शेयर कैपिटल, और सर इन नौ चैप्टर में से पंद्रह नंबर का, और जब तक आप ये नौ के नौ चैप्टर नहीं करोगे ना, आगे के चैप्टर्स आपको समझ में नहीं आएंगे अच्छे से, इस बात का ध्यान रखिएगा। यानी ये तो आपका बेसिक फंडामेंटल कोर है सर, इसको पढ़ना ही पढ़ना पड़ेगा। और आप, मैं ये नहीं बताऊंगा इस चैप्टर में इतना टाइम लगेगा। आपने ट्वेल्थ में शेयर कैपिटल किया, आप खुद देख लो कितना टाइम लगा था ट्वेल्थ के अंदर, ज्यादा दिन नहीं हुए कि हुए। इशू ऑफ शेयर्स किया था, कितना समय लग गया था। मैं अगर बोलूं ना जेन्युइनली तो मिनिमम वन मंथ लेके गए थे आप, लेकिन अब वो टाइम नहीं है कि एक महीने तक आप सिर्फ एक ही चैप्टर खत्म करोगे। सर रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर भी बड़ा चैप्टर है, ऐसा नहीं है एक दो दिन में। कोई भी चैप्टर आप बहुत स्पीडली फास्ट ट्रैक करोगे, सिंसियरली पढ़ोगे, मतलब कि सब कुछ छोड़ के सिर्फ स्टडी पे फोकस करोगे, कितनी भी जल्दी खत्म करते हो सर, तो कितनी भी जल्दी खत्म करने में आपके ये सारे के सारे चैप्टर्स खत्म करने में लगभग लगभग महीना का टाइम लग जाएगा अगर आप अच्छे से करोगे। हाँ, इसको आप दस से पंद्रह दिन में तभी निपटा पाओगे जब आप बहुत तीन से चार घंटे डेडिकेटली इस वाले टॉपिक पे आप लगाओगे।
फिर रिवीजन भी करना है, फिर आपको टेन ईयर के भी क्वेश्चन सॉल्व आउट करना है, फिर आपको पेपर भी सॉल्व करके देखना है, स्पीड टेस्ट भी लेना है, क्योंकि corporate account का पेपर तीन घंटे में नहीं होगा अगर आपने टेस्ट नहीं दिया। सिंपल सी बात है, मैं ये बात बता दूं आपको कि corporate account का पेपर नहीं होगा अगर आपने तीन घंटे के अंदर टेस्ट नहीं दिया। आपको याद होगा ट्वेल्थ क्लास के अंदर ज्यादातर बच्चे वीडियो जो देख रहे होंगे, जिन बच्चों का ट्वेल्थ क्लास के अंदर पेपर आते हुए भी पेपर छूट गया था, रीजन बीइंग पेपर बहुत लंबा आया था, उसके पीछे रीजन ये था। तो ये सारे के सारे हमारे नौ के नौ चैप्टर हैं ये सारे, तो नौ चैप्टर हमारे यहाँ पे हैं। यूनिट नंबर टू सर पच्चीस नंबर का, एक यहाँ पे एडवांटेज मिल जाता है, लेकिन सर इस पे से भी अटपटा क्वेश्चन आता है। सर फाइनल अकाउंट बहुत लेंदी चैप्टर है, कैश फ्लो स्टेटमेंट ट्वेल्थ वाले से काम चलेगा, थोड़ा सा एडवांस लेवल हम इसमें करेंगे। रेशियो, रेशियो के अंदर आपका ट्वेल्थ से काफी एडवांस लेवल का रेशियो है, लेकिन आपके सिलेबस में रेशियो बोल दे रखा है कि एनालिसिस ऑफ रेशियो, और पिछली बार क्वेश्चन रेशियो का बहुत बड़ा आ गया था, बच्चे फंस गए थे उसमें। तो ये पूरा 25 नंबर का है, 25 नंबर का ये पूरे तीन चैप्टर है। सर कौन सा इसमें से इंपॉर्टेंट है? फाइनल अकाउंट का क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है, कैश फ्लो रेशियो में से कोई भी एक दे देंगे तो वो देखने वाली बात है। सर कितना समय लगेगा भैया? इसके अंदर भी आपका काफी समय लगेगा। मैं समय को मैं ये नहीं सोच पा रहा कि साठ दिनों में मैं कैसे बांटू इन चैप्टर को, कितनी फास्ट करेगा बच्चा, बस मैं अभी तो इवेल्युएट नहीं कर पाऊंगा कि भैया कई, मैं तो मा, मेरा मानना है कि अगर आप शुरू से पढ़ते हैं ना तो एक महीना इसमें लगता है, एक महीना इसमें लगता है, और लगभग लगभग डेढ़ दो महीने में ये निपटा लेते हैं, क्योंकि आपका पेपर जो खत्म हो गया था, एग्जाम खत्म हो गया था, आप अच्छे से याद करो, आपका नवंबर दिसंबर में खत्म हो गया था, जनवरी में खत्म हो गया था हार्डली, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल, पांच महीने, चार से साढ़े चार महीने मिलते हैं। अगर आप ये ना सोचो कि हमें रिलैक्स करना है उसके हिसाब से, ठीक है ना। तो ये सारा का सारा सिनेरियो है। तो मुझे खुद मुझे इनफैक्ट ऐसा डर सा लग रहा है कि सर बच्चे करेंगे कैसे यार। अगर अभी तक आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है तो अलर्ट हो जाइए, नहीं तो ये बैक सेमेस्टर सिक्स वाले जो बच्चे दे रहे होंगे बैक, उनसे कमेंट में जरूर बताइए कि भाई पढ़ ले, नहीं तो सिक्स तक पीछा नहीं छोड़ेगा, और एक बार लग गया ये तो लग गया समझ लो ये, ठीक है। थर्ड यूनिट इजी है, ये वाला यूनिट इजी है, valuation of shares, goodwill and value added financial statement, बीस नंबर का इजी है। तो पास होने के लिए जो होना चाहिए ना सर, एक ये यूनिट है सर। उसके बाद सर पास होने के लिए ये पूरा थ्योरी है, ये भी पास होने के काम करेगा, बहुत ईजी है, इसके अंदर कम समय लगेगा। सर ये तो समंदर है, ये समंदर है, ये वाले दोनों चैप्टर समंदर खत्म नहीं होंगे ये चैप्टर, समझो एक एक महीना लग जाता है। रिकंस्ट्रक्शन तो चलो हो भी जाएगा, एमलगमेशन में महीना चाहिए पूरा। सभी में से सर सबसे मुश्किल चैप्टर कौन सा है? सबसे मुश्किल चैप्टर ये वाला है पूरे में से, जो हर एक चैप्टर पे भारी अकेले पड़ जाता है ये चैप्टर।
सीए फाइनल के स्टूडेंट जो होते हैं ना, या सीए इंटर के स्टूडेंट होते हैं, वो बोलते हैं भाई पूरा का पूरा हमने अकाउंट्स पढ़ लिया है, बस हमें ना अमेलगमेशन चैप्टर नहीं आ रहा है, तो बहुत टफ चैप्टर है, तो इसलिए मैं इसको लास्ट में ही करवाता हूं बच्चों को। हमने ये वाली यूनिट लगभग लगभग खत्म अब कर लेंगे। मैंने जो क्लासेस का शेड्यूल है, वैसे तो मैं देखो रेगुलर क्लासेस डाल ही रहा हूं आप लोगों के लिए यूट्यूब पे, तो डाल रहा हूं। जिस बच्चों को जल्दी जल्दी करना है उनके लिए हमने क्या करा है, प्रीवियस रिकॉर्डिंग। तो ये इतने सारे चैप्टर हैं आपके टोटल मैंने बना दिए हैं, तो भाई टाइम लाइन तो मैं नहीं बता सकता, लेकिन तीन से चार घंटे पढ़ने पढ़ने पड़ेंगे। अब बच्चे कहेंगे सर मैं यूट्यूब पे कैसे डाल रहा हूँ, रेगुलर क्लास डाल रहा हूँ यूट्यूब पे, रेगुलर डाल रहा हूँ। एक मैंने पचास घंटे की वीडियो डाली हुई है, वो पुरानी वीडियो है, बच्चे उसमें से भी पढ़ के थोड़ी बहुत हेल्प ले रहे हैं, पुरानी वीडियो है और अभी भी बच्चे देख रहे हैं, ठीक है, लेकिन मैं कहूंगा नए कंटेंट देखिए, रिवाइज हो गया, फिर मार्क्स कम आ जाएंगे आपके, उस चीज का आप ध्यान रखिएगा। पुरानी वीडियोस को मत देखिए, लेटेस्ट वीडियो को लेके चलिए, क्योंकि मैं क्यों, अगर मैं मान लो फॉर एग्जाम्पल मेरे पास अगर पुरानी वीडियो ही एक्यूरेट होती तो मैं लाइव क्लास लेता ही क्यों, लेता ही नहीं, फिर पुरानी वीडियो दे देता, बच्चे खुश होते हैं, चलो ठीक है भाई लाइव क्लास में काम चल जाएगा। तो एक ये बात है। तो यूट्यूब वाले बच्चों को स्पेशली रिकमेंडेशन है कि नहीं करें। जो बच्चे तेज तर्रार इंटेलिजेंट है, बहुत अच्छा ट्वेल्थ में बैकग्राउंड था, ट्वेल्थ के अंदर अकाउंट्स के अंदर नब्बे पिचानवे नंबर आए हुए थे, ईमानदारी वाले नब्बे पिचानवे नंबर आए हुए थे, वो तो भाई यूट्यूब से पढ़ लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो बच्चे साठ सत्तर अस्सी भी आए हुए ट्वेल्थ के अंदर, तो भैया मैं आप सभी को रिकमेंडेशन करूंगा यूट्यूब पे आप लोग करोगे, आपको बहुत टाइम लगेगा, बहुत सारे क्वेरीज आएंगे, बहुत सारे डाउट आएंगे, बहुत टफ सब्जेक्ट है, तो आपको आपको दो चीजें की जरूरत पड़ेगा, चाहे मेरे से पढ़े चाहे कहीं भी पढ़े। एक पर्सनल मेंटोर की जरूरत पड़ेगा जो आपके टाइम टाइम पे डाउट सॉल्व करे और टाइम टाइम पे आपको मोटिवेट करे कि सर किस तरीके से काम करना है। तो सर इसके हिसाब से हमारे पास, जैसे कि मैं बात करूं तो सर हम मैं तो अब रेगुलर क्लास करने वाला हूं, अभी मैं सिलेबस सारा लिख ही रहा था तो मैं खुद डर गया। अब मैं रेगुलर क्लास करने वाला हूं, इनका कम से कम दो घंटे की रेगुलर, टू आवर्स की रेगुलर क्लास करने वाला हूं मैं इन सभी बच्चों को। जितने भी बच्चे एप्लीकेशन वाले भी बच्चे देखेंगे तो दो घंटे की रेगुलर क्लास हो जाएगा। क्या क्या सर बेनिफिट्स है इसके अंदर, मैंने चार घंटे बोले, आपको पास्ट जितने भी रिकॉर्डेड लेक्चर तो मिलेंगे ही मिलेंगे, प्लस लाइव भी मिल जाएंगे। सर कौन से रिकॉर्डेड लेक्चर, जैसे अभी यूनिट न्यू चैप्टर जो भी चल रहा है उस चैप्टर को तो कर ही रहे हैं, और प्लस पूरे चैप्टर की रिकॉर्डिंग भी मैं कर लेता हूं जैसे टाइम मिलता है, तो वो भी सारा का सारा आपको एक्यूरेट मिल जाएगा। तो रिकॉर्डिंग लाइव प्लस विद कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है वो, और सर प्लस टेन ईयर का भी रिवीजन अब स्टार्ट हम कराएंगे, टेस्ट वगैरह भी। आज तो टेस्ट है, आज तो टेस्ट है भाई बच्चों का। तो देखो मैं टेस्ट वगैरह सारी चीजें ले रहा हूं जिन बच्चों को एनरोल होना है, और इसके साथ साथ कंपनी लॉ भी है, इसके साथ साथ सर कंपनी लॉ भी है। जिन बच्चों को एनरोल होना है हो सकते हैं। कोर्स का प्राइस मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए है। पूरे कोर्स की प्राइस की बात कर रहा हूं, वन टाइम पेमेंट होता है जिसके अंदर लाइव रिकॉर्डेड डाउट सॉल्विंग वगैरह सारी चीजें होती है। डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है नंबर, उस नंबर पे कांटेक्ट करेंगे, आपको सारी डिटेल जानकारी मिल जाएगी, कोई घबराने वाली जरूरत नहीं है। लेकिन हाँ, जो बच्चे बिल्कुल भी नहीं पढ़ रहे हैं ना, वो अलर्ट हो जाए, नहीं तो फिर आपका ग्रेजुएशन करना ना करना एक बराबर, क्योंकि लास्ट तक आपको घसीटेगा ये। अभी भी बच्चों के कॉल आते हैं, सर दो साल हो गए मेरे, अब क्या करें, कैसे होगा, नहीं होगा, समझ नहीं आ रहा। एक बार आपका पढ़ने का मन हट गया ना, जब अभी तो अपने जितना मन लगा के पढ़ सकते हो, दूसरे बार नहीं करता मन पढ़ने का, वो आप अच्छे से जान जाओगे अगर आपने ये गलती कर दी तो। मेरा खैर काम था गाइड करना, तो मैंने गाइड कर दिया। कंपनी लॉ के भी बैच हमारे पास जो है अभी करंट के अंदर सर, करंट के अंदर एक तो CORPORATE ACCOUNT का बैच, कंपनी लॉ का बैच, मतलब सेकंड सेमेस्टर की बात कर रहे हैं तो ये दोनों बैच हमारा चल रहा है, जिसको लेना है ज्वाइन कर सकता है। कंपनी लॉ पूरी की पूरी रिकॉर्डेड कर दी गई है, कोई दिक्कत नहीं होगा, बहुत अच्छे से आपका हो जाएगा। और ये सारा का सारा हम लेके चल रहे हैं। तो होपफुली आपको ये सारी बातें मेरी समझ में आ रही होगी, आप बिल्कुल भी लापरवाही नहीं करेंगे। जितने भी स्टूडेंट हैं, मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रहा कि आप मेरे से पढ़िए, या मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रहा कि आप मेरे से कोर्स लेके पढ़ लीजिए। आप जहां भी पढ़ना चाहते हैं, चाहे ऑफलाइन ट्यूटर से पढ़ना चाहते हैं, आपके नियर बाय जो भी ट्यूटर है, सब बेस्ट है भाई, सब अपने हिसाब से बहुत अच्छा करा रहे हैं। मैं भी अपने हिसाब से मेहनत कर रहा हूं और वो भी मेहनत कर रहे हैं, और आप भी अपने हिसाब से मेहनत कर रहे हैं। लेकिन बस अलर्ट हो जाइए, समय बहुत कम है, होली आने वाला है, फेस्टिवल में टाइम जाएगा। और अगर आप मेरे से 20 दिन पहले पूछेंगे ना कि सर मैं क्या करूं, मेरे 20 दिन में कुछ ऐसा बता दीजिए पास होने वाला, मेरे पास एक ही वर्ड होगा, सिर्फ सॉरी, मैं इसमें अब कुछ नहीं बता सकता। इस बात का ध्यान रखिएगा। 50-60 दिन पहले मैं आपको बता रहा हूं, तो अवेयर हो जाइए। जितने बच्चे अवेयर हो जाएंगे वो बिल्कुल सक्सेस हो जाएंगे, इस सब्जेक्ट को कर लेंगे। नहीं अवेयर होंगे लास्ट में। मैं ये बात बहुत अच्छे से जानता हूं कि ग्रेजुएशन करना आप इतना प्रायोरिटी नहीं देते, क्योंकि इस पे आप बेसिस पे आपको बहुत कुछ आगे नहीं मिलता, एज अ रिवॉर्ड जो मिलना चाहिए नहीं मिल पाता, तो आप लीनिएंट करते हो। लेकिन सर ये पास होना भी उतना ही जरूरी है जितना ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा, क्योंकि आगे आपका प्रमोशन जॉब वगैरह में बड़ी दिक्कत आएगी। बहुत सारे बच्चे कैट की तैयारी करेंगे, बहुत सारे बच्चे यूपीएससी की तैयारी करेंगे, बहुत बच्चे सीजीएल की तैयारी करेंगे, बहुत बच्चे सीए की तैयारी करेंगे, तो बहुत सारी चीजें में ये रुकावटें करेगा। तो होपफुली आपको समझ में आ गई होगी मेरी बात, और आप मेरी बात को सारी चीजें देख भी रहे होगे। तो थैंक यू सो मच, आप अवेयर रहिएगा। बस मैं आप सभी बच्चों से इतना ही उम्मीद करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब लाइक वाइक सब छोड़ते हैं, इतना ही उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो देख के एटलीस्ट आप अलर्ट तो हो जाएंगे और पढ़ना स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, चलो sir, thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।